हैलो दोस्तों, वेलकम टू दो फाइप मीनट सो दोस्तों अगर आप भी यूपी पॉली टेकनीक प्रवेश्ट पाइच्छा 2030 की प्रिपेशन कर रहे हैं आप चाहे किसी भी ग्रूप के स्टुडेंट हो, आप सभी के लिए आज की ये वीडियो बहुत ही जादे हलपूल होने वाली है आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं वाइरस, बैक्टिरिया और प्रोटो जोवा से होने वाले रोगों के बारे में जो की इससे एक से दो प्रस्ण जो है, वो एक्जाम में निश्चित रूप से पूशे जाते हैं सबसे पहले हम जानेंगे वाइरस, यानि की विसाडों से होने वाले रोगों के बारे में दोस्तो सबसे पहले हम जानेंगे चेचक यानि इसके बारे में तो सभी छातर लगबक जानते होंगे चेचक रोग जो होता है यह दो प्रकार को होता है जिसे की पॉक्स के नाम से जानते हैं दोस्तो इसमें एक question बहुत ही most important बनता है वो बनता है कि जो चेचक रोग होता है यान जो छोटी मता और बड़ी मता रोग होता है यह कौन सी virus के काड़ होता है दोस्तो इसका जो virus होता है उसका नाम होता है वैरिसिला जोस्टर इसको आप note कर लिजेगा क्योंकि यह बहुत ब मिसल के नाम जानते हैं इसे एंगलिस में हम ठीक है तो खसरा यह हमारा दूसरा रोग हो गया विसाडू से होने वाला रोग दोस्तो अगला हमारा है influenza और यह भी आपका विसाडू जनित रोग होता है अगला आपका है polio जिसे कि आप jointis के नाम से जानते हैं दोस्तो पोलिय उसल के गए पिला कर देता है आपके चेह्रे को आपके आख को पीला कर देता है उडिया फ़िसाडू सेही जनित होने वाला रोग है अगला यह हम्मिकियो श्याग होता है एक आपका होता है Hepatitis A और एक होता है आपका Hepatitis B तो ये भी question पूछा राता है Hepatitis रोग के क्या प्रकार है तो मुख रुप से इसके दो प्रकार होते हैं और इसके अलावा Hepatitis रोग के कही सारे प्रकार है अगल आपका है AIDS इसका full farm exam में पूछा राता है AIDS का full farm क्या होता है Aquired Immuno Deficiency Syndrome इसको मैंने पेशली वीडियो में भी आपको बता दिया था AIDS का full farm क्या होता है ठीक है ये भी आपका जो रोग है AIDS ये भी आपका विसाडू से यानि की वाइरस से जनित होने वाला रोग है अगल आपका है डेंगू ज्वर दोस्तो आपने डेंगू का नाम जब भी सुना होगा तो साथ में चिंगर बुनिया का नाम भी सुना होगा तो डेंगू और चिकन बुनिया दोनों ही वाइरस से होने वाले रोग है और ये मच्छड के द्वारा फैने वाला दोनो ही रोग जो है, वो मच्छड के काटने से फैलता है, डेंगु जो होता है, वो माला एनाप्रीज के तरह फैलता है, वही जिकन बुनिया भी आपका मच्छड से ही फैलने वाला एक पकार का वायरस से जनित रोग है, दोस्तों वायरस के बाद अब हम समझेंगे, बैक्ट प्लेग जो रोग है वो आपके भारत में बहुत कम मात्रा में यह रोग देखने को मिलते हैं पर प्लेग जो है यह प्लेग का बुखार से यानि की फीवर से सम्मनित रोग है तो यह भी आपका जीवाडू से जनित होने वाला रोग है तो अगला आपका है सिफिलिस यह भी आ ऐसे पदार्थ से चोट लग जाए, तो हम टिटनिस का इंजेक्शन लेते हैं, या इसका वैक्सिन लेते हैं, ताकि हमें कोई भी इससे समस्या नहों है, अगला क्विश्चन आपका है खाली-खासी, तो काली-खासी यानि कि यह खासी यानि कि गले समंत रोग है, और यह भी जिवाडू के कारण ही फैलता है, अगला आपका है कुष्ठ रोग, यह भी आपका जिवाडू से फैलने वाल रोग है, अगला आपका है टाइफाइट, ताइफाइट जो है यह भी आपका जिवाडू से ही यनने वाला रोग है, ठीक है, नेक्स्ट आपका है नीमोनिया औ पापा काम पेस होते हैं यह आपका इसका ट्रीक है और इसको ट्रीक से आप कैसे याद करेंगे देख लिए आपका जो पहला रोग है वो है पारिया जो कि आपके दात में हो जाता है और विटामिन सी की कमिस होता है पारिया के कारण होता क्या है कि आपके दात से खून आने ल तो यह आपके प्रोटोजोवा के कार ही ही होती है अगला आपका है कालाज target श्फार दूस्तों कालाजवार यानि कि ज告诉 या निकी बुखकार समंदित है और प्रोटो जो है ये बहुट कम मात्रा में देखना को मिलता है मात्र एक से दो परसेंट ही भाट में देखने मिलते हैं पर यह जो रोग है यह बुखार से संबंदित है दोस्तों प्रोटो जोवा से होने वाला जो हमारा अगला रोग है वो है मलेरिया दोस्तों मलेरिया जो रोग है यह भी आपके प्रोटो जोवा से होने वाला रोग है और इसका जो मुख्यका रोग होता है वो मच्छड भी होता है अगला आपका है पेचीस पेचीस जो रोग है ये आपके सरीर में हमें किटाडू होते हैं ये हमारे सरीर में किसी भी माध्यम से या फिर भोजन से या फिर पानी के माध्यम से सरीर में प्रवेस कर जाते हैं और सोने की विवारी क्या होती है तो इससे सीखनेस भी कायता है स्लीपिं सीखनेस यानि कि आपको इतनी सुष्टी लगेगी और आपको बहुत ज़्यदा नीद लगेगा यह आपकी सोने की विवारी काती है और दोस्तों इसका एक most important question मनता है कि इस रोक के होने के लिए कौन सा प्रोटो जोवा है ऐसा कौन सा प्रोटो जोवा है जो की कारक इसका होता है ट्रिपेने सोमा बुकेई इसका प्रोटो जोवा होता है ट्रिपेने सोमा बुकेई के कारण ही आपके अंदर स्लीपनेस सीखने साजाती है यापको सरीर में बहुत जादी कमजोरी और सुष्टी फीर होती है और आपको बार-बार निद लगता है ठीक है तो इस रोग को आप अच्छे से जान जाईए और इसका गलत फाइदा नहीं उठेएगा कि घर पे बोलने कि हमको ट्रीपेनसोमा ब्रुकेई हो गया है और अगर ऐसे ही बोलते हैं तो आपको यह जो नाम है वो बहुत ही आसाये से याद हो जाएगा ठीक है तो ट्रीपेनसोमा ब्रुकेई जो है रोग यह आपके स्लीपिंग सीकनेस को ब्लावा देता है और इसका कारक होता है तो दोस्तों आपको आज का हमारा यह 5 मिनट सो कैसा अलगा हमें कमेट बॉक्स में आवसे बताएं और अगर वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को जादे जादे अपने दोस्तों के साथ